आठ अक्टूबर रविवार को अश्विन मास के पितृपक्ष की दशमी तिथि है। यदि आप बार बार बीमार पड़ते हो या आपके घर में कोई भी बार बार बीमार पड़ते हैं या कोई भी काम कर में या कोई भी काम करने में आपका मन नहीं लगता है, पढ़ाई में मन नहीं लगता, तो आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। यह रोग मुक्ति का उपाय है और आपके आलस्य को दूर करता है। आपको एक छोटा सा उपाय करना है, केवल पाँच गेहूं के दाने से और सात काले तिल से। उपाय को समझाने का पूरा प्रयास करूंगी। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। उपाय को करना कैसे है ध्यान से समझना। एक तांबे के पात्र के अंदर आपको जल भरना है और जल के अंदर आपको एक टुकड़ा गुड़ का डाल देना है और साथ में आपको लेने हैं पाँच गेहूं के दाने। ध्यान रखें दाने कहीं से भी खंडित नहीं होने चाहिए और साथ ही साथ आपको लेने हैं सात काले तिल के दाने। सबसे पहले आपको पांच गेहूं के दाने जल के पात्र के अंदर डाल देने हैं। ओम सूर्याय नमः का जाप करते हुए पांच गेहूं के दाने डालेंगे, पांच बार ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करेंगे। अब आपके पास है सात काले तिल के दाने। अब आपको एक एक काले तिल पर आपको ओम पितृदेवताय नमः, ओम पितृदेवताय नमः इस मंत्र का जाप करना है और आपको सात काले तिल भी जल के पात्र के अंदर डाल देने हैं। इस लोटे से भगवान सूर्यदेव को आपको अर्घ दे देना है। अर्घ देते समय जल के पात्र को मस्तक से ऊपर उठाकर आपको सूर्यदेव को अर्घ देना है। बिल्कुल पतली धारा से आपको सूर्यदेव को अर्घ देना है। ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करते हुए अर्घ के लोटे में आपने डाले हैं गेहूं के दाने, जिससे आपके शरीर में जो भी रोग होंगे वह सब दूर होंगे। साथ ही साथ जो काले तिल हैं जो पितरों को अत्यधिक प्रिय होते हैं, काले तिल आपके जीवन से अंधकार को दूर करते हैं और सूर्य देव को अर्घ देने से आपके शरीर में ऊर्जा का प्रभाव होता है, जिससे शरीर में तेज का प्रभाव होता है। अर्घ देने के बाद वहीं पर खड़े होकर आपको सूर्य देव को सात बार परिक्रमा करनी है और सूर्य गायत्री मंत्र ओम भास्कराय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात् ओम नमो नमः या ओम सूर्याय नमः का जाप करते हुए और अंत में आपको सूर्यदेव को प्रणाम करना है और आपके रोग दूर हो ऐसी प्रार्थना करनी है। साथ ही साथ आपके पितृ आपसे प्रसन्न हो ऐसे शुभ भाव के साथ आपको ये उपाय करना है। उपाय को वीडियो के माध्यम से समझाने का पूरा प्रयास किया। अगर फिर भी कुछ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना। हर हर महादेव। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें ताकि वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।